Hey everyone, welcome to Talent Funda. मैं हूं Shiva Sharma और आज हम करेंगे अपनी 10th class का फोर्थ चैप्टर जिसका नाम है To The Cuckoo और इसे लिखा है विलियम वर्ड वर्थ ने। ठीक है, so To The Cuckoo, cuckoo एक कोयल को बोलते हैं, आप जानते ही होंगे। एंड, uh, यहाँ पे इसका टाइटल ये बता रहा है कि कुकू के लिए। सो, आज अपन इसी को करने वाले हैं, इसी पोएम को अपन करेंगे आज। सो, शुरू करने से पहले हाँ, 10th series के 3 चैप्टर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, आप उन्हें जाके देख सकते हैं और अपनी अच्छी से तैयारी कर सकते हैं। सो, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं पोएट के बारे में। विलियम वर्ड्सवर्थ का जो जन्म है वो हुआ था सेवन्थ ऑफ अप्रैल 1770 को और ये यूनाइटेड किंगडम के थे और इंग्लिश पोएट थे। इनकी मृत्यु, अ, 23 अप्रैल 1850 को हुई थी, ठीक है, इंग्लैंड में। और ये वर्ड्सवर्थ जो थे ये, अ, ब्रिटेन के राज दरबार में कवि भी थे 1843 के टाइम पे। सो स्क्रीन पे आप इनकी, अ, फोटो देख सकते हैं, कुछ ऐसे दिखा करते थे विलियम। सो चलिए अब आगे बढ़ते हैं पोएम की तरफ अपने और देखते हैं। सो ये जो पोएम है To The Cuckoo, ठीक है, यहाँ पे पोएट वह सबसे पहली चीज समझने का अपन जरूरत है कि, अ, ये जो है यहाँ पे कुकू को संबोधित कर रहे हैं, ठीक है, कुकू के लिए सारी चीजें हैं यहाँ पे। एंड तो पोएम की कुछ शुरुआत होती है इस तरीके से। O blithe newcomer, I have heard, I hear the voice and rejoice. O cuckoo, shall I call the bird or but a wandering voice? So मैंने आपको बताया कि कुकू के लिए संबोधित कर रहे हैं। और इस लाइन को समझने से पहले एक चीज को समझना अपने लिए जरूरी है कि ये जो सीन है, पोएट जो खड़े हुए हैं वैले पे खड़े हुए हैं, ठीक है, वैले कुछ इस तरीके का प्लेस होता है, आप देख सकते हैं फोटो पे। सो पोएट जो है वैले पे खड़े हैं और अपने मन की बातों को एक्सप्रेस कर रहे हैं, ठीक है, कुक्कू के प्रति। सो अब समझते हैं अपन लाइन को। ब्लाइथ मीन्स होता है सबसे पहले हंसमुख, ठीक है, न्यू कमर मीन्स होता है अजनबी, हेयर मीन्स होता है सुनना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बोलते हैं कि ओ ब्लेथ न्यू कमर, ठीक है, ओ हसमुख अजनबी, ठीक है, मैंने तुम्हारी आवाज को सुना है, ठीक है, और तुम्हारी आवाज को सुनने के बाद मुझे रिजॉय मीन्स आनंद की अनुभूति होती है, ठीक है। पोएट बोलते हैं O cuckoo shall I call the bird, cuckoo मैं तुम्हें बर्ड कहूं, पक्षी कहूं, या फिर वेंडरिंग वॉइस, या एक भटकती हुई आवाज, ठीक है, क्योंकि जब अपन, अ, वैले में रहते हैं, घाटियों पर रहते हैं, तो अपन को एक, अ, जो आवाज है वो क्या होता है, गूंजती हुई सुनाई देती है, ठीक है। तो कुछ ऐसा ही एक्सपीरियंस पोएट कर रहे थे वहां पे वैले पे खड़े होके। अब then वो बोलते हैं कि while I am lying on the grass thy two fold shout I hear from hill to hill it seems to pass at once far off and near. अब बोलते हैं कि जब मैं घास पे लेटा हुआ रहता हूँ, ठीक है, लाइंग मीन्स होता है लेटना, thy two fold, two fold means होता है दोहरी, ठीक है, जब मैं घास पे लेटा हुआ हूँ तो मुझे दोहरी आवाज जो है वो क्या होती है, सुनाई देती है। दोहरी आवाज कैसे सुनाई देती होगी? आप जब किसी घाटी या पहाड़ पे होंगे तो आपने एक्सपीरियंस क्या होगा कि आपको आवाज जो है वो घूमती हुई नजर आती है, है ना। और आपने ये एक्सपीरियंस गुफा वगैरह में या खाली कमरे में किया होगा, है ना। सो, कुछ ऐसी ही वॉइस जो है वो पोइट सुन रहे हैं, ठीक है, दोहरी। और वो बताते हैं कि that from hill to hill it seems to pass, ठीक है, और वो एक हिल से दूसरे हिल से टकराती हुई, गुजरती हुई उनके पास आ रही है, at once far off and near, और वो कभी उनको काफी दूर लग रही है और कभी उनको कभी वो साउंड काफी पास लग रहा है। सो होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। अब चलिए आगे देखते हैं। अब बोलते हैं though bubbling only to the vale of sunshine and of flowers thou bringest up to me a tale of a visionary hours. अब बबलिंग मीन्स होता है एक साउंड के लिए यूज करते हैं इसको, ठीक है, कल कल जो आवाज होती है उसके लिए। एंड वेल मीन्स घाटी होता है। अब यहाँ पे बोलते हैं कि वो एक बबलिंग सा साउंड, ठीक है, कलकल की आवाज सुन रहे हैं, ठीक है, उस घाटी पे, और वो देख पा रहे हैं एक सनशाइन जो फ्लावर्स पे पड़ रही है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि जहां से रोशनी निकल रही है एंड फ्लावर्स पे पड़ रही है, तो वो पोएट इन चीजों को देख पा रहे हैं। और उसके बाद बोलते हैं कि ये चीजें, ठीक है, उनको एक कहानी के जैसे लग रही हैं, ठीक है, जो उन्हें काल्पनिक लग रही हैं, मतलब इमेजिनेशन लग रही हैं टोटली सारी चीजें, है ना। सो, अब नेक्स्ट बताते हैं कि अब वो कुकू बर्ड का, ठीक है, वेलकम करते हैं, तो वो थ्राइस वेलकम करते हैं। थ्राइस मीन्स होता है तीन बार, ठीक है, तो तीन बार वेलकम करते हैं। और डार्लिंग मीन्स होता है अति प्रिय, स्प्रिंग मीन्स आप जानते हैं बसंत के टाइम का सीजन होता है, उसके लिए यूज होता है। Even yet thou art to me no bird. अब वो बोलते हैं कि मैं तुम्हारा तीन बार वेलकम करता हूँ डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग, ठीक है, क्योंकि बसंत के टाइम में आपने देखा होगा न्यू फ्लावर्स वगैरह आते हैं, ठीक है, और उसको बोलते हैं तुम इस बसंत की अति प्रिय हो, ठीक है। Even yet thou art to me not bird. और अब बोलते हैं उन्हें इसे देखने के बाद, ठीक है, ये बिल्कुल सच नहीं लग रहा है कि ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। वो उन्हें एक आर्ट लग रहा है, मतलब एक कला लग रही है, ठीक है, एक। और उसके साथ साथ ये उस आवाज को तो पोएट सुन पा रहे हैं, ठीक है, उस साउंड को सुन पा रहे हैं कुकू के, बट वो उनको क्या लग रही है, एक इनविजिबल थिंग लग रही है, मतलब अदृश्य थिंग लग रही है पोएट को। एक ऐसी आवाज जो उनको सुनाई तो दे रही है, ठीक है, बट उन्हें दिखाई नहीं दे रही है, इसलिए उन्होंने इसे क्या बोल दिया है, मिस्ट्री बोल दिया है, मतलब रहस्यमयी आवाज। तो ठीक है, यहाँ तक। अब नेक्स्ट देखते हैं, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं photo. The same whom in my school days I listened to that cry which made me look a thousand ways in bush, trees and sky. अब बोलते हैं ये आवाज वो अपने स्कूल डेज में भी एक्सपीरियंस कर चुके हैं, मतलब सुन चुके हैं, ठीक है। और तब वो क्या किया करते थे, वो चारों तरफ देखा करते थे, ठीक है, इस आवाज को ढूंढने के लिए। बुश मीन्स होता है झाड़ियों में, ट्री मीन्स पेड़ों में एंड स्काई में। तो मतलब बुश, ट्रीज एंड स्काईज में वो क्या किया करते थे, ढूंढा करते थे अपने स्कूल डेज के टाइम में इन आवाजों को, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, तो चलिए देखते हैं। To seek thee did I often rove through the wood woods and on the green, and thou wert still a hope, a love still longed for never seen. Seek means होता है तलाश करना, रोव मीन्स होता है घूमना। सो बोलते हैं इस आवाज के लिए, ठीक है, साउंड के लिए वो काफी जगहों पे घूमे इस तलाश करने के लिए, ठीक है, जंगलों में एंड कई जगहों पे, ऐसे रूप्स में भी वो गए हुए हैं, ढूंढ रहे थे इस आवाज को। और इनको ढूंढते हुए इनके मन में एक होप था, एक प्रेम था कि ठीक है, जिस आवाज का वो इतने लंबे समय से वेट कर रहे थे और उसको कभी उन्होंने देखा नहीं था, ठीक है, तो उसकी तलाश वो कर रहे थे। यहाँ पे पोइट हमें बताते हैं एंड अब बोलते हैं कि अब बट अब and I can listen to thee yet, can lie upon the plain and listen till I do beget that golden time again. Beget means होता है पुनः प्राप्त करना, ठीक है। सो अब बोलते हैं अब मैं इस आवाज को जब तक चाहूं तब तक सुन सकता हूं, ठीक है। अब मुझे ये चीजें जो हैं वो क्या हो रही हैं, फिर से एक्सपीरियंस हो रही हैं, ठीक है, क्योंकि तब ऐसे मैंने पहले भी बार सुना था, ठीक है, बचपन के टाइम में भी, और अभी भी मैं इसे सुन रहा हूँ। और ये जो गोल्डन टाइम है, ठीक है, मैं इसे अब फिर से जी रहा हूँ, पोइट यहाँ पे बताते हैं। And then O blessed birth the earth we peaks again appears to be an substantial fairy place that is fit home for thee. अब यहाँ पे कुकू को बोलते हैं कि तुम ब्लेस्ड हो, मतलब ठीक है, धन्य हो कुकू कि तुमने यहाँ पे इस धरती पे जन्म लिया है। पेस मीन्स होता है कदम कदम, और हम यहाँ पे कदम कदम ही इस पृथ्वी पर क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये बट मुझे अब एक अनसब्सटेंशियल लगने लगा है, छोटा सा लगने लगा है, ठीक है, एक फेरी सा प्लेस लगने, मतलब कहानियों वाला हिस्सा लगने लगा है, ठीक है। और तुम्हारे लिए कुकू ये घर बिल्कुल सही।